सो हेलो गाइस नमस्कार मेरा भूरे रनाम है स्वनु सकंदर आगया है। फिर से आप लोगों के लिए के एक और खास वीडियो लेके जिस वीडियों में आज आप लोगों को में एक ऐसी एबलीकेसन सा इंटर्डि Commerce करने वाला हो। और यहां पर बहुत सारी website भी मिलते हैं जो ब्लैकंट वायट फोटो को कलर करके देती हैं लेकिन दोस्तों यहां पर आप इने यूज़ करते हो, वेबसाइट यूज़ करते हो, फोटो साफ यूज़ करते हो देखते रही है उससे पहले दोस्तों आपको एक बात बता दूं अगर आपने अभी तक हमार chyba इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो मिले तक आपना अपसे आ बैल आइकन आ नहीं के करना काम यहुट कामीट occurs क्भू आ पार को इस तरी अपको वीडियो लग रही है अगर आपको कोई दिक्कत आती है तब हमें गुड्य में कह सकते हैं मुझे यहां पे दिक्कत आ रही है मैं तो चलीे दोस्तों बिना टाइम गवाए हुए वीडियो को शूरू करते हूं तो चलिए दोस्तों को मैं यहां पर open करता हूँ तो जब आप application को open करोगे तो इस application का interface है जो आपको इस तरीके से कुछ देखने के लिए मिलेगा तो यहां पर आपको कुछ permission आएंगे वो आपको permission दे देने होंगे और इसका interface इस तरीके से आपको देखने के लिए मिल इसके बाद दोस्तों यहां पर क्या करना है यहां पर आप देख सकते हैं मेरे पास एक credit है तो मैं सिर्फ एक ही फोटो को color कर सकता हूँ ज्यादा credit लेने के लिए आपको बीच में आएकन आ रहा है एक वीडियो का यहां पर आपको क्लिक करना होगा और यहां पर वीडियो चलना सुरू हो जाएगी तो दोस्तों यहां पर जो एडवर्टाइज आती है जो यहां पर वीडियो आती एडवर्टाइज की वह यहां पर आपको देखनी है पूरी वीडियो देखनी है अगर आप पूरी वीडियो नहीं देखोगे यहां पर एडवर्टाइज तो आपक में cut करता हूँ आप देख सकते हैं मेरे पास 4 credit हो चुके हैं तो एक add का आपको जो 3 creator मिल जाता है यहाँ पर तो इसके बाद आपको क्या करना होगा अगर आपको camera से photo को लेनी है कोई भी black and white तो आप camera से ले सकते हैं अगर आपके पास अब कोई photo है एक पहले से phone में तो आप जो फॉटो का या दो यहाँ पर यहाँ को किलिक करना होगा इसके बाद फोटो पे जाएगी फोटो दोस्तों आप देख सकते हैं यह फोटो जो एकदम कलर हो चुकी दोस्तों इसके लिए आपका net on होना एक complexity है क्योंकि आपका net on होना चाहिए और fast होना चाहिए तब ही आपकी फोटो बाटसाप पे आपका जैए और इसके लिए यहां पर सेव करने का फीचर नहीं देती है तो इसके लिए आपको क्या करना होगा और किसी की वाट्साप पर share कर देना होगा और उसके जो बापस से आपको अपने फोन में send करवा लेना होगा और आपको यहां से प्रवलम है कि यह फोटो जो सेव नहीं होती है तो इसके लिए आपको क्या गरना किसी के वाटसप पे सेंड कर देना होगा और उसको बापसी से अपने फॉटो जो गैलरी में सेव हो जाए अपने दादा दादी के फोटो कोई भी रहता है अगर उनके फूराने फोटो है तो तो दोस्तो यही थी आज की वीडियो में कमाल की अप्लिकेशन तो उम्मीद करता हूँ यह अप्लिकेशन आप लोगों को काफी पसंद आई होगी और हमारी वीडियो भी आप लोगों को काफी पसंद आई होगी दोस्तो वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और से करके बगले में एक बैल आइकन आजाएगा उसे जरू से प्रेस कर लेजिए जो कि मैं जब भी इस तरह की वीडियो बनाओ तो इसका नोडिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जा और अप हमारी कोई भी वीडियो को मिस्स ना कर पाएं तो दोस्तों फ्लाले के लिए वसे तो मिलते नेस्ट वीडियो कोई नए वीडियो देगे तब तक टेक क्यार बाई